Bjp leader Tajinder Singh Bagga को Punjab Police ने दिल्ली आकर के अरेस्ट कर लिया। इस पर दिल्ली की पुलिस ने पंजाब की पुलिस पे किडनैपिंग का केस कर दिया और जब Punjab Police Tajinder Singh Bagga को लेकर के वापस पंजाब जा रही थी तो हरियाणा पुलिस ने उनको बीच में डिटेन कर लिया। इन सब हाई वोल्टेज ड्रामा के बीच में Tajinder Singh Bagga को वापस दिल्ली लाया गया और पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने किसी भी कोअर्सिव एक्शन पे अभी स्टे लगा दिया है, एज वेल एज अरेस्ट पे भी स्टे लगा दिया है। क्यों ये ड्रामा हो रहा था? क्या किसी दूसरे स्टेट की पुलिस दूसरे स्टेट में जाकर के अरेस्ट कर सकती है? क्या प्रोसीजर है? सबसे पहले जान लें कि पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है, यानी कि किसी स्टेट की पुलिस का जुरिस्डिक्शन उसी स्टेट तक लिमिटेड है। और लॉ ये कहता है कि अगर किसी स्टेट में क्रिमिनल को अरेस्ट करना है तो उस स्टेट की पुलिस ही उसको अरेस्ट करेगी, लेकिन किसी सर्कमस्टांस में, स्पेशल सर्कमस्टांसेस में दूसरी स्टेट की पुलिस भी आकर के अरेस्ट करती है, लेकिन उसके लिए भी कुछ प्रोसीजर दिए गए हैं। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का सेक्शन 48 पुलिस को पावर देता है विदाउट वारंट interstate arrest के लिए, लेकिन इसमें प्रोसीजर नहीं डिफाइन किया गया है, यानी कि पुलिस जो है बिना वारंट के भी अरेस्ट कर सकती है। सेक्शन 79 में interstate arrests के लिए पावर दिया गया है on the basis of warrant. Interstate arrest के केस में कॉम्पिटेंट कोर्ट वारंट इशू करती है, तब जाके अरेस्ट होते हैं और यहाँ पे डिटेल प्रोसीजर दिया गया है फॉर सच अरेस्ट। दोनों ही सिचुएशन में, जब बिना वारंट के अरेस्ट किया जा रहा है या विथ वारंट अरेस्ट किया जा रहा है, हमारे फंडामेंटल राइट में दिया गया है आर्टिकल 22 क्लॉज 2 कि अगर किसी पर्सन को अरेस्ट किया जा रहा है या डिटेन किया जा रहा है तो विद इन 24 आवर्स उसको मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस किया जाएगा, जिसमें कि लाने ले जाने का जो टाइम होता है, जर्नी का टाइम होता है, वो एक्सक्लूड किया जाता है। और अगर उसको मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस नहीं किया जा रहा है तो 24 आवर्स से ज़्यादा उसको डिटेन नहीं कर सकते हैं। एक केस आया था 2019 में, Sandeep Kumar versus the state, government of NCT of Delhi. इस केस में दिल्ली हाई कोर्ट ने गाइडलाइन इशू किए थे interstate arrest के लिए। जैसे कि सबसे पहला था ये कि पुलिस ऑफिसर को अपने सुपीरियर से राइटिंग में या फिर फ़ोन पे परमिशन लेनी होगी कि वो दूसरे स्टेट में अरेस्ट करने के लिए जाना चाहते हैं किसी क्रिमिनल को। दूसरा कि कंप्रीहेंसिव डिपार्चर एंट्री करनी होगी in the daily diary. Police की जो डेली डायरी होती है पुलिस स्टेशन में, अपने पुलिस स्टेशन में, वहाँ पे एंट्री करनी होगी that he और she is going to another state. दूसरे स्टेट में पहुँचने के बाद कंसर्न पुलिस स्टेशन में वहाँ इन्फॉर्म करना होगा और अपने विजिट का पर्पस बताना होगा। उस स्टेशन में पहुँचने के बाद वहाँ के पुलिस ऑफिसर से उनको असिस्टेंस के लिए बोलना होगा और वहाँ पे अराइवल एंट्री करनी होगी कि हम लोग यहाँ पे आए हैं अरेस्ट के लिए या फिर इन्वेस्टिगेशन के लिए। इस गाइडलाइन में ये भी कहा गया है कि अर्जेंट केसेस में स्टेट की पुलिस नहीं भी बता सकती है, इन्फॉर्म नहीं कर सकती है, Arrest के बारे में। लेकिन यहाँ पे ये सवाल उठता है कि क्या तजिंदर बग्गा का अरेस्ट अर्जेंट केस के अंडर में आता है। इसी बीच नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ ने भी पंजाब चीफ सेक्रेटरी से ये रिपोर्ट मांगी है विद इन सेवन डेज, क्योंकि ये एलिगेशन थी कि बग्गा को टर्बन पहनने की इजाज़त नहीं दी Punjab Police ने। तत्काल के लिए हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया है अरेस्ट पे और नेक्स्ट हियरिंग जो है वो दस मई के लिए एडजर्न कर दी है। आपके क्या व्यूज़ हैं रिगार्डिंग दिस अरेस्ट? क्या Punjab Police सही थी इस तरह से जाके अरेस्ट करने में, और क्या ये एक पॉलिटिकल वेंडेटा है? व्यूज़ अपने ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.